हे गाइस, कैसे हैं आप सब लोग, welcome back in my new video. तो फाइनली यहाँ पे गाइस आपका भाई एक बार और फिर से Grandmaster प्लेयर को एक्सपोज करने के लिए आ गया है गाइस। एंड ये लोग Grandmaster प्लेयर प्लेयर्स किस ट्रिक का यूज करके गाइस अपना जो रैंक Grandmaster पे पहुंचाते हैं उस ट्रिक का आज मैं रिवील करने वाला हूं एंड बताने वाला हूं। तो उसके लिए गाइस मैंने यहाँ पे देख लो अपनी पूरी स्क्वाड में तीन तीन Grandmaster प्लेयर को बुला लिया। एंड गाइस ये तीनों बंदे अभी Grandmaster पे बैठे हैं। एंड मैं यहाँ पे गाइस गेम में जाके खुद एलिमिनेट होके दिखाऊंगा कि ये लोग कौन से कैरेक्टर स्किल्स इस्तेमाल करते हैं, कैसे खेलते हैं, वो सारे ट्रिक्स रिवील करने वाला हूँ। क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे सभी के सभी गाइस Grandmaster प्लेयर है। एंड ये लोग जिस ट्रिक का यूज करके गाइस रैंक पुश कर सक, करते हैं गाइस वो ट्रिक आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो गाइस फाइनली इस ट्रिक का यूज करके गाइस आप लोग भी Grandmaster लगा सकते हो एंड फाइनली गाइस आप लोग भी इस लोगों की तरह Grandmaster पहुंच सकते हो। तो यहाँ पे देख लो गाइस ये लोग सभी के सभी Grandmaster प्लेयर हैं। तो चलो मैं आप लोगों को गेम में भी जाके दिखाऊंगा कि हाँ ये इस, इस ट्रिक का यूज करते हैं, ऐसे कैरेक्टर स्किल इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे गाइस देखो मैंने लॉबी का सीन कट कर दिया। तो यहाँ पे देखो गाइस ये लोग यहाँ पे उतर रहे हैं, तो मैं पहले मैप में पिनअप कर देता हूँ, इधर ही उतरते हैं क्लॉक टावर की तरफ। चलो ठीक है, ज्यादा दूर नहीं जाएंगे। ऐसा ट्रिक का इस्तेमाल ये लोग करते हैं ना गाइस, आप लोग देख के शौक हो जाओगे लिटरली यार। और क्या क्या कैरेक्टर स्किल करता है। मैं तो यहाँ पे अपना कैरेक्टर स्किल देख लो गाइस, मैंने लगाया है कि ये कैरेक्टर फॉर्ड कैरेक्टर, फॉर्ड नहीं लगाया है, मैक्सिम लगाया है, पलोमा लगाया है, एक मीसा लगाया। एंड ये जो सारे Grandmaster प्लेयर हैं प्लेयर्स हैं गाइस, वो लोग क्या क्या कैरेक्टर स्किल लगाए हैं वो लोग भी आप लोग दिखा दूंगा। बस मैं आप एक बार नीचे उतरने दो, मैं लूट करके गाइस एलिमिनेट होके दिखाऊंगा कि ये लोग आखिर हाँ ये ये कैरेक्टर स्किल्स इस्तेमाल करते हैं और ऐसे ये लोग गेम प्ले करते हैं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना गाइस, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। एंड वीडियो को एंड तक देखने के बाद गाइस आप लोग भी अपना रैंक पुश कर पाओगे लिटरली, एंड इन लोगों की तरह गाइस Grandmaster पुश कर पाओगे, पहुंच पाओगे। क्योंकि ये लोग गाइस बहुत, आप लोगों को पता होगा, आप लोग सोचते हैं ना Grandmaster प्लेयर नूब रहते हैं, तो गाइस ये लोग कैसे ट्रिक गाइस किस ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं, आखिर कैसे दिमाग लगा के ये लोग Grandmaster पहुंच जाते हैं, वो सारी चीजें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलो गाइस मैं सबसे पहले यहाँ पे पहले ना ये सब लूट वगैरह निकाल लेते हैं, क्योंकि मेरा एक दोस्त आ रहा है, मैं उसको लूट दे देता हूँ एंड मैं सारी चीज़ें यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूँ, ठीक है। एंड मैं लैंडमाइन लगा के फोड़ के मर जाता हूँ। एंड सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आखिर ये लोग कैसे कैरेक्टर स्किल्स लगाते हैं, आखिर ये जो इतने बड़े Grandmaster प्लेयर हैं ये लोग कौन सा कैरेक्टर स्किल लगा के खेलते हैं, वो भी आप पहले बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे चलो मैं पहले ये फेंक लेता हूँ इसके ऊपर, then मैं आप लोगों को वो क्या बोलते हैं ये फोड़ दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो गाइस मैंने ये लगा दिया एंड ये भी फोड़ दिया है लैंडमाइन एंड अब मैं नॉक हो गया। तो चलो अब मैं फिनिश हो जाता हूँ, then आप लोगों को बताता हूँ आखिर किस ट्रिक का इस्तेमाल करता है ये लोग, आखिर कौन सा कैरेक्टर स्किल है जो इतने इतने बंदे लोग सब Grandmaster पे बैठे हैं। तो यहाँ पे आप लोग सबसे पहले देख लो, सबसे पहले हमारा हत्यारा भाई गाइस, जो कि हमारा ही आईडी है, एक बार उस गाइस बस यश सिंह है गाइस। एंड ये देख सकते हो ये भी अपना ही भाई है, मतलब तीन बंदे हैं गाइस देख लो। एंड तीनों ने क्या क्या कैरेक्टर स्किल लगाया है। सबसे पहले हम लोग अपनी देखेंगे गाइस जो हत्यारा वाली आईडी है, यहाँ पे देख लो गाइस हमारे हत्यारा भाई ने क्या लगाया है। एक लगाया गाइस मैक्सिम कैरेक्टर। एंड सबसे इंपॉर्टेंट गाइस जो रैंक पुशिंग एंड जो guys all grand master player use करते हैं वो है गाइस हमारा के कैरेक्टर, तो वो के कैरेक्टर यूज किया है। एंड एक गाइस मीसा कैरेक्टर जो गाइस बाइक का एबिलिटी है वो वाला यूज किया है। एंड एक और है गाइस जो कि हमारा हयाटो है गाइस, ये तीन कैरेक्टर स्किल लगाया है एंड एक ये भी लगाया एंड यस भाई ने भी गाइस सेम लगाया, आप लोग देख लो इसने भी सेम टू सेम लगाया स्किल गाइस, देख लो आप लोग, यस का भी सेम स्किल है। बस यहाँ पे गाइस इस बंदे का स्किल एक चेंज है गाइस, जो इसने मैक्सिम नहीं लगाया गाइस, ठीक है, मैक्सिम के जगह पे इन्होंने कुछ और स्किल लगाया है। तो वो क्या लगाया गाइस मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये राफेल का स्किल है गाइस, ठीक है। अगर आप लोग कोई स्नाइपर चलाओगे ना तो नाइन्टी परसेंट फास्ट है गाइस, उसका जो रेड वाला गाइस होता है, मतलब बहुत तेजी से बंदा मरेगा। तो इसने ये वाला स्किल स्किल लगाया गाइस, राफेल कैरेक्टर का स्किल लगाया है, तो वो भी अच्छा स्किल है, वो भी आप लोग लगा सकते हो। एंड देखो मैंने तीनों प्लेयर का गाइस, जो तीनों Grandmaster प्लेयर है उन लोगों का कैरेक्टर स्किल बता दिया, ठीक है। एंड अब गाइस मैं आप लोगों को इन लोगों का खेलने का कॉम्बिनेशन बताऊंगा कि आखिर ये लोग खेलते कैसे हैं यार, कैसे खेलते हैं, इतना कैसे रैंक पुश कर लेते हैं, हम लोग तो नहीं कर पाते यार, हम लोग भी तो खेलते हैं। तो देखो गाइस ये लोग सिंपली से एक ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले देख लो कहीं भी ये लोग एक जगह पे कभी नहीं है, ठीक है, तीनों तीन जगह पे है। अब रीजन क्या है गाइस मैं आप लोगों को बताता हूँ, तीनों तीन जगह पे इसलिए है ना क्योंकि देखो अगर एक बंदा मरेगा ना तो दूसरा बंदा रिवाइव कर देगा, अगर एक ही जगह पे रहेगा एक स्क्वाड आ जाएगी मार देगा तो रिवाइव नहीं हो पाएगा। इसीलिए ये लोग इधर उधर इधर उधर रह के खेलते हैं क्योंकि सबका किल भी मिल जाता है एंड गाइस ये लोग मरते भी नहीं है, मरते भी हैं तो रिवाइव भी हो जाते हैं। समझ गए गाइस ये लोग कैसे खेलते हैं। एंड ऊपर से गाइस ऐसा नहीं है कि ये Grandmaster, देखो गाइस सब लोग कैसे मार रहे हैं, अलग अलग जगह पे सब लोग किल कर रहे हैं। एंड गाइस ये लोग मरते नहीं है, एक्चुअली अच्छे से खेलते हैं, कवर लेके खेलते हैं। आप लोग देख लो ये लोग भी कवर लेके खेलते हैं, ये लोग जल्दी से कवर नहीं छोड़ते हैं। तो ऐसे करके गाइस गेम प्ले करना है, जैसे ये Grandmaster प्लेयर लोग कर रहे हैं गेम प्ले गाइस, इस तरीके से गेम प्ले करने में बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है एंड ये लोग अच्छे से गेम प्ले भी करते हैं। तो चलो मैं यहाँ पे गाइस रिवाइव होके उतर जाता हूँ, then मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे क्या करना है। देखो सबसे पहले All Grandmaster प्लेयर क्या करते हैं, चलो अच्छे से खेलते हैं, अलग अलग खेलते हैं, लेकिन एक और ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं गाइस, वो क्या है पता है, ड्रम डैमेज। ये लोग ना गाइस ड्रम डैमेज जाके ले लेते हैं, मतलब साइड में ड्रम के पास जाके अपने ही इनेमी को गाइस, अपने ही टीममेट को फोड़ लेते हैं, ताकि क्या होता है कि ड्रम से जो एक्स्ट्रा डैमेज होता है वो एक्सटर्नल डैमेज मिल जाता है गाइस, जिससे अगर कम किल भी रहेगा फिर भी प्लस मिलेगा। रुको मैं इसको मार के आप लोगों को आगे बताता हूँ। इस चिरकुट को अभी हम लोग फोड़ते हैं गाइस, ये बंदे का काम तमाम। तो फाइनली गाइस यहाँ पे अपन लोगों का भी खाता खुल चुका है। रुको मैं इसको फिनिश कर देता हूँ। ये इधर भी बंदा है यार, ये देखो भाई कितना चिरकुट है इधर। रुको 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 एक और मारने का ट्राई करते हैं, इसका भी पोपट बनाएंगे गाइस। रुक जाओ अपन बताता हूँ बताता हूँ, रुक जाओ। ये रहा, एक गोली लगा यार, भग गया। रुको इधर गाइस अपना टीममेट नॉक हो गया है, तो यहाँ पे अपना एक बंदा है जो कि फाइट कर रहा है। रुको रुको रुको, उत्तरे की ये भी नॉक हो गया। रुको रुको गाइस ये ऊपर आएगा, इसको मारने तो पहले मैं रिवाइव कर लेता हूँ इसको। ओके ये गया। तो यहाँ पे गाइस फाइनली मैंने इन दोनों को खत्म कर दिया है। तो चलो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि कैसे मैं बताता हूँ अब आप लोगों को, जो बता रहा था ना ड्रम डैमेज गाइस, तो आप लोगों को ड्रम डैमेज लेना है। एंड वो कैसे लेना है मैंने बता दिया गाइस कि आप लोगों को अपने टीममेट को नॉक कर देना है ड्रम के पास एंड उसके बाद रिवाइव कर देना है, ऐसा नहीं कि छोड़ के भाग जाना है। क्योंकि सारे Grandmaster प्लेयर गाइस जो आठ हजार बंदे, पता है आप लोगों को आठ हजार बंदे Grandmaster पे रहते हैं, उसमें से छह सात हजार बंदे ही ड्रम डैमेज लेते हैं भाई। सोचो सारे के सारे बंदे, अनरीजन में तो एक भी बंदा नहीं होगा गाइस, जो टॉप थ्री हंड्रेड में प्लेयर्स रहते हैं ना उसमें से सारे के सारे प्लेयर्स तो फिक्स है गाइस, एकदम एक हजार परसेंट मैं लिख के गारंटी के साथ कह सकता हूँ गाइस, सभी लोग ड्रम डैमेज लेते हैं, सभी लोग सभी लोग और A to Z player drum damage लेते हैं। तो गाइस आपको भी अगर Grandmaster पुश करना है तो ड्रम डैमेज तो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, इसके बिना Grandmaster पहुंच नहीं पाओगे, ठीक है। एंड उसके बाद गाइस आप लोगों को थोड़ा बहुत हमेशा ट्रेनिंग कर लेना है, जैसे सुबह गेम खेलने के लिए आते हो तो हमेशा आप लोगों को दस पंद्रह मिनट तक ट्रेनिंग कर लेना है। उससे क्या होगा गाइस, आपका स्पीड बढ़ जाएगा, ठीक है। जो बंदे का मारने का स्पीड होता है ना, वो आप लोग थोड़ा तेजी से मार पाओगे, तो वो स्पीड आप लोगों का बढ़ जाएगा, जिसके कारण कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके भाई, सिरकुट ने अपन लोगों को नॉक कर दिया, कोई ना गाइस। यहाँ पे देखो हम लोग सभी मर चुके हैं। यहाँ पे अभी देखो गाइस इस भाई का दस किल हो चुका है, मतलब समझ रहे हो यार, यहाँ पे अपने भाई का गाइस अपना एक ही भाई बचा है एंड इसका दस किल हो चुका है। एंड यहाँ पे एक और बंदा है, तो यहाँ पे चलो ये इसको क्लियर कर देता है एंड इसको फिनिश भी कर देगा I think. तो यहाँ पे देखो इसको फिनिश कर दिया, हम लोग सभी का किल हो चुका है गाइस, ठीक है, ऐसा बात नहीं है। और वैसे भी सबने ड्रम डैमेज ले लिया तो कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को। जैसे मैंने बताया ना कि ड्रम डैमेज ले लेते सभी, एंड गाइस एक ना एक को तो सर्वाइव करना पड़ेगा। एंड देखो हम लोग सब मर गए एंड ये एक ही बंदा सर्वाइव कर रहा है एंड अभी नीचे फाइट हो रहा है। एंड देखो गाइस नॉर्मल प्लेयर रहता है तो क्या करता है भाई, ग्यारह किल और भी जाके किल करेंगे एंड उसके चक्कर में मर जाते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना गाइस, जिसको रैंक पुश करना है वो सर्वाइव करेगा एंड तक। एंड एंड तक सर्वाइव करने का फायदा यही होगा कि आप लोग टॉप टू करोगे एंड टॉप टू करने के बाद आपका जो है स्कोर भी बढ़ेगा, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। स्कोर भी बढ़ेगा विदाउट कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत भी नहीं होगा। जैसे यहाँ पे देखो अपना बंदा गाइस ये पागलों की तरह रस नहीं कर रहा है, स्किल के लिए नहीं मर रहा है, इसको गाइस अपना रैंक बचाना है, हम लोगों को अपना रैंक बचाना है। तो यहाँ पे वन वर्सेस टू का सिचुएशन आ जाता है एंड ये लड़ाई करने के लिए जाता ही फाइट करने के लिए, लेकिन सीन क्या होता है गाइस, देखो यहाँ पे ये बंदे लोग इधर उधर रहते हैं, ठीक है। तो इधर से तो ये मारता है, लेकिन क्या होता है दूसरा बंदा जो है ना वो उधर से डैमेज दे देता है गाइस, मतलब डैमेज दे देता है, इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है एंड इसको फिनिश कर देता है। लेकिन हम लोग एंड सर्कल तक सर्वाइव करते हैं गाइस। एंड देखो कितनी अच्छे तरीके से गाइस टॉप टू किया एंड बुया थोड़ी सी के लिए बच गया। तो गाइस इस तरीके से Grandmaster प्लेयर खेलते हैं एंड अपना रैंक पुश करते हैं। तो अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आए तो यार प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही अमेजिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाते रहते हैं। मिलते हैं इस अगली वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, love you all guys, bye bye.